नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज पैंतीस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अपना छोटा मोटा कार्य करती हैं, अच्छे घर से हैं और थोड़े पारिवारिक तनाव से ये गुजर रही हैं। जीवन बहुत ही अच्छा है, सुख सुविधाएं हैं, अच्छे पद पर इनके हस्बैंड भी हैं, लेकिन फिर भी किसी ना किसी प्रकार से तनाव हो जा रहा है, मतभेद के योग बन रहे हैं। मनभेद नहीं, मतभेद। मतभेद में क्या होता है कि उनके बातों को वो समझना नहीं चाह रहे हैं और इनके बातों को वो भी समझना नहीं चाह रहे और ये भी उनकी बातों को नहीं समझना चाह रही। कहने का अर्थ है किसी कारणवश घर में घरेलू कचकच की स्थिति बनी हुई है। तो वही इनको जानना है कि मन में तो काफ़ी अच्छी भावना है अपने हस्बैंड के प्रति और इनके लिए भी इनके हस्बैंड बहुत ही अच्छा सोचते हैं, लेकिन फिर भी ये समस्याएं क्यों चल रही हैं, आखिर ये परेशानी क्यों, आखिर बात बात पे लड़ाई क्यों हो जा रही है, आखिर दोनों शांतिपूर्वक ज़िंदगी क्यों नहीं बिता पा रहे हैं। तो ये इनका गहराई पूर्वक प्रश्न है और ऐसे काफ़ी घरों में हो रहा होगा, अक्सर ही होता होगा कि सब कुछ बढ़िया है, पैसा भी है, इज्जत भी है, किसी प्रकार की कमी नहीं है, फिर भी मतों में मिसमैच की वजह से घरे घरेलू कचकच की स्थिति परस्पर बनी हुई रहती है। तो आखिर इसकी क्या वजह है? आखिर अपने हाथ को देख के ये चीज़ हम कैसे बता सकते हैं कि मेरे हाथ पर अगर ऐसी अवस्था होगी तो मेरे ज़िंदगी में भी ये तकलीफ आएगा, और इसको सुधार करने के लिए हम क्या कुछ कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इसी बात का हम डिस्कशन करेंगे। जैसा मैंने आपको बताया, सबसे पहले मैं पॉजिटिव चीज़ को देखना चाहूँगा, बाकी इस विषय पर बृहद पैमाने पर डिस्कशन होगा। तो पॉजिटिविटी में तो मैंने इनके हाथ को देखा, जब भी देखा तभी मैंने इनको कहा आप तो काफ़ी भाग्यशाली हैं, आप शादी के बाद तो डेफिनेटली आपके हस्बैंड राइज किए होंगे, तो ये सब प्रकार से कहीं कोई दिक्कत नहीं है। शादी के बाद उनके हस्बैंड बहुत राइज किए हैं, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। ये थोड़े से मतभेद को लेकर समस्याएं हैं कि ये जो चीज़ करना चाह रही हैं वो हो नहीं पा रहा है और वो चीज़ इनको चुरा के करना पड़ रहा है, इनके हस्बैंड का एग्री नहीं कर रहे हैं इनकी खुशी के लिए भी। तो ये एक इनके हिसाब से ये एक समस्या है। मे बी आपके हिसाब से एक समस्या है और मे बी आपके हस्बैंड के हिसाब से ये समस्या ना हो, वो चाह रहे हो कि मेरी वाइफ क्यों कोई कार्य करे, लेकिन आप समझना नहीं चाह रही। तो दो दोनों पक्षों से अगर मैं बात को देखूं तो कहीं ना कहीं दोनों एक अपनी जगह पर सही हैं, लेकिन अगर ये दोनों अपनी जगह पर सही हैं तो फिर मतभेद क्यों हो रहा है, तो उस पर हम आगे डिस्कशन करते हैं। पहले मैं पॉजिटिव चीज़ को देखता हूँ।
तो पॉजिटिविटी में ना इनकी हथेली अच्छी है, कुछ कुछ आपके हाथ पर जो है ना ये प्रोग्रेस लाइन थी और आगे भी चल रही है, सब अच्छी पॉजिटिविटी के रूप से शुमार है। एक मंगल रेखा है जो कि बहुत बढ़िया है आपके हाथ पर। इसके उपरांत एक बहुत सुंदर भाग्य रेखा, एक समय के बाद भाग्योदय होता है, आगे भी आपकी भाग्य रेखा चल रही है। कुछ सूर्य पर्वत के आसपास एक बढ़िया सा आपके रेक्टेंगल जैसी आकृति दिख रही है, ये चतुर्भुज हो या त्रिभुज हो, या फिर ये देख लो ये वाली, या फिर आपके फिश जैसी आकृति हो, सबका बहुत महत्वपूर्ण फल है। बाकी यहाँ से भी एक बहुत ही अच्छे लाइन से सूर्य रेखा भी काफ़ी प्रबल है। तो रेखाओं के एवज में अगर मैं बात कर लूँ तो भाग्य रेखा इनकी बहुत प्रबल है। शुरुआती दौर से प्रगति के योग के होने की वजह से जातक अपने ज़िंदगी पर परस्पर तरक्की को ही पाते हैं, परस्पर प्रगति को ही पाते हैं। इस बात की स्पष्टता आपकी हथेली ही मुझे समझा और बता रही है। तो ये एक बहुत ज़्यादा पॉजिटिव अवस्था मानी जाएगी। इसके उपरांत केवल आप रेखाओं से आगे नहीं बढ़ते, मैं प्रायः कहता हूँ कि अगर आपके हाथ पर अच्छी रेखा है तो वही काफ़ी नहीं है, आपके ज़िंदगी पर बेहतर ज़िंदगी देनी है तो। इसके उपरांत और भी चीज़ें हैं जिनका अच्छा होना बहुत ज़रूरी होता है। तो इनके आगे भी भाग्य रेखा अच्छी है। पहले तो मैं भाग्य रेखा वगैरह को देख रहा था, वो तो मुझे काफ़ी काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री लग भी रही है। इसके उपरांत ये भी एक बहुत सुंदर भाग्य रेखा है जो कि बहुत शानदार है। तो यहाँ पर से ये चीज़ें इनके लाइंस के एवज में बड़ी क्लियर है कि अगर आपको भाग्यशाली होना है या फिर आप जानना चाहते हैं कि भाग्यशाली योग कौन सा होता है तो प्रॉपर अपने भाग्य रेखा को देख लीजिए, जीवन रेखा पर नज़र डाल दीजिए, साथ ही साथ सूर्य रेखा को देखना बहुत ज़रूरी है। कुछ स्क्वायर वगैरह अगर हो तो ये बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है। तो पॉजिटिविटी आपके लाइंस के एवज में तो थी ही, साथ ही साथ आपके ग्रह जैसे आपका शुक्र काफ़ी प्रबलतम अवस्था में है, दोनों मंगल काफ़ी ज़्यादा एनर्जेटिक है, बहुत ही अच्छा है, सन मर्करी अच्छी है, मतलब लगभग लगभग प्लैनेट्स आपके अच्छे कंडीशंस में। कुछ कुछ गड़बड़ भी है, अब सब चीज़ सबके हाथ पर अच्छा नहीं हो सकता, कुछ गड़बड़ी भी होती है और उसको हमें ज़रूर से दिमाग में रखना चाहिए, क्योंकि गड़बड़ी अगर है तभी तो ज़िंदगी में परेशानी है। हम अगर उसको दिमाग में रखेंगे, बेहतरी के लिए कुछ उपाय करेंगे, कुछ रेमेडी वगैरह करेंगे तो हमारे लिए ही बेहतर रहेगा। तो मैं थोड़ा सा गड़बड़ी भी आपको दिखाने का भी कोशिश करूंगा और गड़बड़ी भी मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि इनके हाथ पर क्या गड़बड़ी है। तो इनकी ज़िंदगी पर परस्पर समस्याएं आ रही हैं तो कुछ गड़बड़ी तो होगी, तभी जाके इनके ज़िंदगी पर समस्याएं आ रही हैं, अदरवाइज समस्याएं ही ज़िंदगी पर क्यों आती। तो गड़बड़ी में सबसे पहले तो देखो आप बहुत ही इंडिपेंडेंट सोच की हैं। जब मस्तिष्क रेखा और जीवन रेखा बहुत अलग हो तो हो सकता है कि आपके हस्बैंड के हाथ पर भी ऐसा हो, तभी तो तनाव बन रहा है। तो ऐसे व्यक्ति क्या होता है ना, इंडिपेंडेंट होते हैं, ये इन लोगों को झुकना पसंद नहीं होता और किसी का मांगना भी पसंद नहीं होता, चाहे इनके पिताजी ही क्यों ना हो या इनके हस्बैंड, इनके पति ही क्यों ना हो, इन लोगों को मांगना कभी भी पसंद नहीं होता है।
तो मे बी ये एक मेजर वजह बन सकता है आपके परस्पर तनाव का। मे बी आपके हस्बैंड के हाथ पर भी ऐसी अवस्था जरूर काबिज हो जो कि वो भी सुनना पसंद नहीं करते हों किसी का, जिस कारणवश आप कुछ बोल रही हो, आपके हस्बैंड कुछ और बोल रहे हो, वो आपसे कुछ और चाह रहे हों, लेकिन आप उस बात को गहराई पूर्वक नहीं समझ पा रही हो क्योंकि उनकी मानसिकता क्या है, और वो भी नहीं सुन रहे हों आपकी बात और आप भी उनकी बातें ना सुन रही हो, तो परस्पर तनाव के योग बने हो। तो ये भी हो सकता है। जैसा ये कुंडली मिला के इन्होंने शादी वगैरह नहीं की है तो वो हो सकता है, वो चीज़ बेशक हो सकता है कि जातक की ज़िंदगी पर, जैसे कि आप जब कुंडली मिला के शादी नहीं करते, गुण कम मिलता होता है, मंगल मंगली का दोष होता है या फिर हाथ पर कोई दोष हो जाए, तो परस्पर तनाव के योग को यह बताता है, परस्पर तनाव के योग को यह समझाता है। तो वो एक रीज़न रहा होगा। लेकिन अब ये बात मैंने डिस्कशन इसलिए कर लिया क्योंकि बहुत से ऐसे व्यक्ति होंगे जो शादी की ज़िंदगी से परेशान होंगे और बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनकी शादी अभी हुई नहीं होगी, वो परस्पर शादी करना चाह रहे होंगे और जल्दीबाजी में कोई निर्णय ना ले लें, चीज़ों को गहराई पूर्वक समझ के शादी विवाह करें, इसलिए मैं ये बात का डिस्कशन कर रहा हूँ। तो यहाँ पर से बात समझने की है कि आखिर करे क्या, इससे छुटकारा पाने हेतु कर क्या सकते हैं। इससे छुटकारा पाने हेतु आप कुंडली मिला करके शादी करें। नेचर कहीं ना कहीं आपका मिलना बहुत ज़रूरी होता है, गुण मिलना बहुत ज़रूरी होता है। बहुत प्रकार के गुण होते हैं जिसमें आपके भाग्य से लेके आपके स्वास्थ्य तक के गुण को मिलाया जाता है। तो वो आप ज़रूर प्रक्रिया करा लें, जिसके बाद आपको ये द्वंद्व और समस्याएं ना हो। और एक केस और होता है, जैसे कि आप लव मैरिज अगर आपकी हो रही हो, आपको वो व्यक्ति बहुत पसंद है या आपके घर वालों को वो व्यक्ति बहुत पसंद है, लेकिन किसी कारणवश कुंडली नहीं मिल रही है, तो कम से कम कुछ रेमेडी होता है इसका, वो कर लें, या फिर आप, आप एक दूसरे के विषय में बेहतर तरीके से जान लें, ताकि अगर आपको इन फ्यूचर कोई समस्या आए नेचर के एवज में, तो आपको बात ये दिमाग में ज़रूर रहे कि हाँ मैंने शादी किया है, मैंने शादी किया है, तो ये ये समस्याएं मैंने अपने रिस्क पर उठा के शादी किया है, तो मुझे इस बात का केयर करना है। जैसे कोई अगला व्यक्ति काफ़ी गुस्सैल हो जाए और आपको गुस्सा नहीं करना है, आपको नियंत्रण करना है, क्योंकि जब वो गुस्सैल होगा आप भी गुस्सा करेंगे तो समस्याएं बढ़ेंगी। तो इन सब बातों का ख्याल आप सभी रखें। चूँकि इस बात को मैंने इतना गहराई पूर्वक इसलिए समझा दिया, ये इनके लिए भी ज़रूरी है, ये काफ़ी इंडिपेंडेंट है, ये सुनना इनको बिल्कुल पसंद नहीं होगा, ये मैं प्रायः वीडियोज़ में कहता हूँ। तो आपके हस्बैंड भी, मैं भी इसी प्रवृत्ति के हूँ, तभी जाके ये तनाव आपके ज़िंदगी पर आ रहा है। तो आपके हस्बैंड के विषय में तो मैं नहीं बता पाऊँगा क्योंकि उनका हाथ मैं नहीं देख रहा हूँ। आपके विषय में विषय में ज़रूर बता पाऊँगा कि आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर रखना पड़ेगा। अगर आपको सच में अपनी वैवाहिक ज़िंदगी चलानी है और सच में आपको तनाव में नहीं रहना, जैसे अभी ये वर्तमान समय में काफ़ी तनाव में है।
क्योंकि अपने हिसाब से चलती है, अपने मन से चलती है, तो ये तनाव भी अपने ही मन से इनको हो गया है। लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, धन वन किसी चीज़ को लेके, प्रेस्टीज को लेके कोई समस्याएं नहीं है, लेकिन फिर भी तनाव है क्योंकि हस्बैंड इनका बात नहीं मानते हैं। तो देखिए आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइजिंग बनना पड़ेगा। अब कुछ लोग बोलेंगे कि क्या गुरुजी सिर्फ महिलाएं ही कॉम्प्रोमाइज़ करें, हस्बैंड ना करें? तो देखो मैं यहाँ महिला और पुरुष की बात नहीं कर रहा, मैं जिसका हाथ देख रहा हूँ उसके बारे में कह रहा हूँ, चाहे मैं पुरुष का देखूँ या महिला का देखूँ, मुझे हाथ देख के चीज़ों को बताना होता है, मैं वो बता रहा हूँ। तो थोड़ा आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, थोड़ा टॉलरेट करना पड़ेगा। हमेशा कोशिश यही करें कि उनकी अच्छाई भी तो कुछ होगी ना, उस बात को आप याद रखिए। और कभी भी अगर वो थोड़े से गुस्साहट या फिर किसी प्रकार से आपको तनाव में देख रहे हों या फिर आप उनको तनाव में देख रही हों, तो ज़रूरी ये है कि आप नियंत्रण रखें उस उस सब्जेक्ट पर। और कुछ लोग बोलेंगे गुरुजी मैं किसी इंसान के समक्ष अपने नियंत्रण को कैसे बना के रखूं, तो उसकी कुछ तो अच्छाई होगी ना जो आपके नज़र में होगी, जो आपको ज्ञात होगा, तो आप उसको उस पार्टिकुलर समय में सोचें ताकि आपको उनके लिए उस समय थोड़ा सा अपनापन, अपनत्व आ पाए और आप गुस्सा ना करें। थोड़ा देर अगर आप कंट्रोल कर लेंगे तो फिर समस्याएं ज़्यादा नहीं बढ़ेंगी, लेकिन आपके पास दूसरा ऑप्शन नहीं है। अगर आप कंट्रोल नहीं करती हैं तो फिर कैसे चलेगा? तो फिर तो घर की घरेलू तनाव परस्पर बढ़ते चले जाएंगे और पता चलेगा कि समस्याएं और बिगड़ गई और समस्याएं कहाँ बहुत दूर चली गई। तो इस बात का नियंत्रण आपको करना पड़ेगा। दूसरा रीज़न, जुपिटर हल्का तनाव है, लेकिन ये ज़्यादा परेशानी को नहीं दर्शा रहा। परेशानी तो यहीं पर से मुझे दिख रही है, परेशानी तो मुझे यहीं पर से दिख रही है, तो वो परेशानी तो है ही, वो परेशानी तो आप कंप्लीटली फेस भी कर रही होंगी। तो बस यही एक उपाय है। और दूसरा नेगेटिविटी ये है कि आपके हाथ पर ही ना कुछ राहु रेखा का परस्पर साथ है, और राहु रेखा भी किसी ना किसी प्रकार से कंफ्यूजन और तनाव को बताती है। जातक को निर्णय कब लेना चाहिए और कैसा लेना चाहिए ये जातक नहीं समझ पाते, या फिर समझ के भी गलतियां करते हैं, या फिर समझ के भी गलतियां करते हैं, क्योंकि राहु रेखा आपको कंफ्यूजन्स में रखता है, अनचाहे चिंताओं का आगमन कराता है। जैसे कि आपके लाइफ में कोई समस्या नहीं, लेकिन फिर भी आपको लग रहा है कि आपकी ज़िंदगी पर बहुत समस्या है, तो एक प्रकार के कन्फ्यूजन्स में है आप, तो वो राहु रेखा भी परस्पर इंडिकेट करता है, और परस्पर आपकी राहु रेखा अट्ठाईसवें साल के बाद ज़्यादा सक्रिय है। तो ये भी एक समस्या है कि आप एक परस्पर तनाव में, आज आपकी वर्तमान समय पैंतीस वर्ष की आयु है और अब अट्ठाईसवें साल के आयु से परस्पर तनाव में है, तो ये भी एक महत्वपूर्ण रीज़न बन सकता है, ना रीज़न बनने वाली तो बात नहीं है। तो ये कुछ नेगेटिविटी थी, बाकी पॉजिटिविटी तो मैंने बताया ही, वो तो बहुत ज़बरदस्त है आपकी। तो अभी मैं आपके जीवन रेखा से ना आगे की ज़िंदगी को बता देता हूँ। वैसे कोई प्रॉब्लम लाइफ में नहीं होगी, हाँ आपको कुछ कार्य करना है तो आप उसको हिडन रूप से भी कर सकते हैं, या फिर डिस्कशन करके कर सकती हैं, या फिर मत करिए ना जब पैसे की दिक्कत नहीं है तो। दूसरी बात तो ये है कि जिस बात से घरेलू स्थिति में गड़बड़ी आ रही है और आप समझा समझा के थक गई हैं, तो कहीं ना कहीं महिलाओं का ज़्यादा इंपॉर्टेंस इसलिए होता है कि वो परिस्थिति को संभालने वाली होती हैं, परिस्थिति को गड़बड़ करने वाली नहीं होती है। तो कोशिश यही करिए कि जो आपके हस्बैंड को पसंद है, अगर आपको पैसे की वैसे दिक्कत नहीं है तो आप मत करिए, या करिए भी तो उनसे सलाह मशवरा करके करिए।
तो जब मैं आगे देख रहा हूँ इनके हथेली पर और भी चीज़ों को दिखाऊं, राहु रेखा के एज तक तो मत ही करो कुछ भी फालतू कार्य, और अपने दिमाग पर जो नियंत्रण ही रखा करो आप। तो जीवन रेखा बचपन से प्रोग्रेस लाइन थी, तो कहीं ना कहीं अच्छे परिवार में जन्म होता है, लेकिन परस्पर स्ट्रगल में आप बचपन से ही रही हैं, काफ़ी तकलीफ में बचपन से आप रही हैं। इंडिपेंडेंट आप हो चुकी हैं महज अट्ठारह वर्ष की आयु से। एक इक्कीस वर्ष में कोई तरक्की के योग थे, उसके उपरांत कुछ राहु रेखा इक्कीसवें के बाद स्टार्ट हो गई, लेकिन परस्पर तरक्की भी था। तो लाइफ में अचीवमेंट्स भी मिले, लेकिन तनाव को ये राहु रेखा बता रही थी। एक तरक्की आपके तीस, लगभग इकतीसवें साल के आसपास है, एक फिर छत्तीस में है, छत्तीस में है, पैंतीस तक तो आपकी राहु रेखा है। तो एक आध साल का वेट कर लीजिए, मे बी इसके बाद आपको ज़्यादा सुधार मिले। छत्तीस के बाद एक आपके अड़तीस में है, फिर तकरीबन एक एक बयालीस में है, पैंतालीस में है। पैंतालीस के बाद भी जीवन रेखा बहुत ज़बरदस्त है, एक तकरीबन आपके पचपन के आसपास है, पचपन के बाद भी बहुत बढ़िया, ये बहुत ज़बरदस्त राहु रेखा पैंसठ के आसपास है, पैंसठ के बाद भी बहुत बढ़िया खुशनुमा आकृति आकस्मिक धन आपको बता रहा है। life line पर राहु रेखा का समय ना लगभग लगभग सैंतीस वर्ष की आयु के बाद ना परस्पर खत्म हो रहा है। तो मे बी सैंतीस वर्ष के बाद एक आपको ज़्यादा ठहराव नजर आएगा, क्योंकि राहु रेखा जब भी हथेली पर रहती है ना तो किसी ना किसी प्रकार के समस्याओं को ये बताती तो है, किसी ना किसी प्रकार के समस्याओं को ये दर्शाती तो है। तो वो समस्याएं आपके पारिवारिक मामले में है, धन, किसी को धन के मामले में होता है, किसी को स्वास्थ्य के मामले में होता है, तो किसी ना किसी प्रकार से समस्याओं का ये आगमन कराता रहता है, समस्याओं से जातक को ग्रसित रखता है। लेकिन हमारा दायित्व बनता है कि मैं इस चीज़ का बताऊं, बाकी मैं उपाय दे दूंगा। बाद बाकी कुछ मंगल रेखा है जो एक बचाव की रेखा ज़रूर है, जो आपके परेशानियों से आपको बचाव जरूर कराएगी, लेकिन फिर भी आपको थोड़ा सा अपने ऊपर नियंत्रण रखना पड़ेगा। तो ये तो हो गई इनके क्वेश्चंस, बाकी इनके नेगेटिव पॉजिटिव अवस्थाएं। अभी इनके हथेली का हम जन अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। ये आ गया इनका स्क्वायर स्पाम, मध्य में इसका सफलता को पाते, लगभग लगभग ब्रांड में स्ट्रेंथ है। तो ये राज्यों कारक हथेली है, जातक की ज़िंदगी कंफर्टेबल रहती है और काफ़ी गद्देदार है, तो डेफिनेट रूप से ये राज्यों कारक हथेली है। ना राज्यों कारक हथेली वाली तो बात ही नहीं है, ये तो मैं स्पष्ट देख रहा हूँ आपके हथेली पर, बड़े स्पष्ट देख रहा हूँ। गुलाबी है ही, धन को अट्रैक्ट करती है, पैसे की वजह से कोई दिक्कत नहीं रहती, धन को लेके वैसे समस्याओं के योग नहीं है। इसके उपरांत एक ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, एक लाइन अपनी लाइफ में बहुत इंडिपेंडेंट रूप से कार्य करना चाहती है और करती भी है। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन से व्यक्ति काफ़ी महत्वाकांक्षी, एक ज़बरदस्त थंब है तो एक ज़बरदस्त व्यक्तित्व का परिचय कराता है। जातक का शानदार व्यक्तित्व होता है, थंब का स्ट्रेंथ भी बहुत ही अच्छा है, झुक तो नहीं सकते, इनके अंदर भी एक स्वाभिमान है, अपनत्व है लोगों के प्रति, लेकिन झुकना इनको पसंद नहीं है। ऐसे थंब देखा जाए तो काफ़ी काफ़ी स्ट्रांग है।
समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे, व्यक्ति बहुत समझदार, फिंगर के खड़ी लेखा है, इंसान दिल के अच्छे हैं। हाँ, थोड़ा सा कभी कभार इंट्रोवर्ट हो सकते हैं, क्योंकि ये रेखा भी हॉरिजॉन्टल रेखाएं भी थोड़े इंट्रोवर्ट नेचर को भी बताती हैं। बाद बाकी ये छोटी बड़ी इंसान काफ़ी हिम्मत है, डंड करे अच्छी धार्मिक आस्था। सैटर्न फिंगर आपकी हिम्मत को तो बता ही रहा है, सूर्य फिंगर हिम्मत को इंडिकेट कर रहा है, बुध फिंगर बड़ा है तो डेफिनेट रूप से आप कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी प्रबल हैं, काफ़ी गुणी हैं, काफ़ी टैलेंटेड हैं। और मेरे समझ से आपके हस्बैंड को आपको कार्य करने देना चाहिए, क्योंकि आप काफ़ी गुणी हैं और ऐसे व्यक्ति अगर कार्य नहीं करेंगे तो एक कहावत है, खाली दिमाग शैतान का, तो वो उसका साइड इफेक्ट कहीं ना कहीं आपके हस्बैंड को ही झेलना पड़ेगा। तो मेरा तो यही कहता है मन कि आप कार्य, आपको कार्य करने देना चाहिए, आपको सपोर्ट करना चाहिए। नहीं तो देखो क्या है ना, मैं आपको समझा ही सकता हूँ, बता ही सकता हूँ, ज़िंदगी आपकी है, आपको जैसे जीना है वैसे आप जिए, लेकिन मेरा उद्देश्य यही है कि आप ज़िंदगी को अच्छे तरीके से जिए। तो ये तो हो गया फिंगर का बात। अभी मैं प्लैनेट्स पर चलता हूँ। जुपिटर वैसे कोई गड़बड़ नहीं है आपकी, स्क्वायर है ही, ज़िंदगी पर अच्छा चीज़ों को बताता ही है, परोपकारी नेचर भी है, ज़्यादातर परोपकारी भी होते हैं। जुपिटर अच्छा है और दार्शनिक सोच के भी व्यक्ति हैं, पारिवारिक ज़िंदगी को अच्छा ही करना चाहते हैं। ये लोग अपने तरफ से जल्दी गलती करना पसंद नहीं करते हैं। अब मस्तिष्क रेखा पर थोड़ा तनाव रहा है आपके परस्पर, ये तनाव को तो बता ही रहा है, आगे भी दिख रहा है मुझे। और ये अभी आपकी लगभग लगभग पैंतीस छत्तीस साल तक तो है ही, उसके बाद ही आपकी मस्तिष्क रेखा ठीक है। कुछ ट्रायंगल्स है जो कहीं ना कहीं आपको बचाव करा रहा है नेगेटिविटी से, बाकी थोड़ी इमोशनल है। एक इमोशनल ब्रेकडाउन बाईस से लेके पच्चीस के बीच में था, उसके बाद थोड़ी इमोशनल आप नहीं हैं। आगे भी आपके कुछ लाइन्स है जो कि विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले, थोड़ा इरिटेशंस के लाइन है, डेफिनेट रूप से आप थोड़ा इरिटेट हो जाया करती हैं, आप थोड़ा इरिटेट हो जाते हैं, ऐसे व्यक्ति थोड़ा इरिटेट हो जाते हैं, तो खास करके ख्याल रखना है कि ज़्यादा इरिटेट होने से क्या होगा, कुछ भी नहीं होता। आप कोशिश करें नियंत्रण बना के रखने का। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग की बहुत तंदुरुस्त है, बिल्कुल डाउट नहीं है। आगे अगर मैं देखूँ तो यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी मेहनती और ज़बरदस्त भाग्य रेखा जिंदगी के लास्ट तक कुछ सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग भी, आगे भी भाग्य रेखा बढ़िया चली है। लाइन ऑफ एजुकेशन बहुत कमाल, पैतृक संपत्ति या पति का संपत्ति का साथ, सूर्य रेखा बढ़िया स्पष्ट है, कुछ आपके स्क्वायर जैसी आकृति है तो मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख, यहाँ से भी कुछ प्रॉपर्टी का सुख जो कि छत्तीसवें वर्ष के बाद, एक बयालीस वर्ष के बाद भी ये है। बुध पे खई देखा, इंसान बहुत तेज होते हैं दिमाग के, सन मरकरी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, नो डाउट, दोनों मंगल बहुत बढ़िया है, हाईली एनर्जेटिक है, एनर्जी में किसी प्रकार का संदेह नहीं है, पराक्रम में किसी प्रकार का संदेह नहीं है, मंगल अच्छा है तो दीर्घायु है और साथ ही साथ बहुत गुणी और लॉजिकल भी है। चंद्रमा काफ़ी प्रबल है, पैसे की फ्लो जिंदगी पर बनी रहती है, धन को लेकर विशेषतम दिक्कत नहीं है, पर्सनैलिटी बहुत ही अच्छी होती है, पैसा कमाना भी चाहे तो कमा सकती हैं, लोगों से जुड़े हुए कार्य में सफलता, खाना पीने से जुड़े हुए कार्य में सफलता, इस बात का परिचय कराती है। बुध पे खई रेखा जैसा मैंने बताया बहुत तेज तो आप हैं और चंद्रमा प्रबल है तो अपने से व्यापार करके ऐसे व्यक्ति आगे बढ़ सकते हैं।
बचपन में स्ट्रगल डेफिनेट रहा होगा अठारह वर्ष तक, अठारह वर्ष के बाद थोड़ी भाग्य रेखा अच्छी थी। मूल रूप से बाईस वर्ष के बाद बहुत ज़बरदस्त थी, छत्तीस वर्ष के बाद भी बढ़िया ही दिख रही है। आगे ज़िंदगी तक तो मुझे कोई कहीं दिक्कत नहीं दिख रहा, बढ़िया ही भाग्य रेखा दिख रहा है। सूर्य रेखा जैसे मैंने बताया बहुत अच्छा है, गुणी तो आप हैं ही, और बिना काम किए आप रह भी नहीं सकती, काम करना भी ज़रूरी है और करने में कोई बुराई भी नहीं है। बुध रेखा भी बहुत विजिबल नहीं है, इस कारणवश थोड़े पैसा जमा करने में दिक्कत, बाद बाकी जीवन रेखा बहुत ही अच्छा आयु, दीर्घायु। एक सर्टन आयु के बाद तो राहु रेखा समाप्त हो रही है, लगभग सैंतीसवें साल के आयु के बाद आपकी राहु रेखा समाप्त हो रही है। ये कहीं ना कहीं ज़िंदगी पर अचीवमेंट्स को बता रही हैं, या फिर ये कह लो कि काले बादल जो है ना आपके घट हट रहे हैं पैंतीस छत्तीस साल के आयु के बाद। तो आप विशेषतम सफलता को नज़र आपका आएगा, नहीं तो अभी थोड़ा सा तनाव युक्त ज़िंदगी को तो आपकी राहु रेखा बता ही रही थी। और परस्पर तनाव होने की वजह से ना इंसान थोड़ा सा कन्फ्यूज़ हो जाते हैं, इंसान सही और गलत में भेदभाव नहीं कर पाते, जिस कारणवश उनको लगता है सब गलत है, कुछ भी सही नहीं है। वैसे जीवन रेखा अगर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत बेहतर है। ये कहीं ना कहीं आपके दीर्घायु योग को बता ही रहा है। मंगल रेखा प्रबल है, कुछ चिंता के योग है, एक तो राहु रेखा है, दूसरी टेंशन वाली रेखा। ये जिस भी हथेली पर हो जाए ना, फिर समझ लो ऐसे व्यक्ति तो बहुत सोचते हैं, एक्सट्रीम एक्सट्रीम सोचते हैं, ओवर थिंकर हो जाते हैं, जिस कारणवश अगर खराब समय में आप ओवर सोच रही हैं तो कहीं ना कहीं आपके लिए ही तकलीफ देह है। वैसे मंगल बढ़िया है, इंसान प्रॉपरली समझ भी जाते हैं, एक एनर्जी भी है चीज़ों को कंट्रोल करने का, तो उसी को बना के रखें आप। बाकी लग्जरी के प्रॉपर सुख के लाइंस वो तो मिलेगा। थोड़ा स्ट्रेस को ये इंडिकेट कर रही थी, जो कि पारिवारिक दाम्पत्य स्ट्रेस रहता है। बाद बाकी मनी मैनेजमेंट अच्छा है, वैसे पारिवारिक ज़िंदगी अच्छी रहेगी, लेकिन थोड़ा अपने ऊपर आपको नियंत्रण करना पड़ेगा, नहीं तो आपने अगर नियंत्रण खोया तो फिर दुर्घटना घट सकती है ना, फिर तो पारिवारिक मामले में दिक्कतें आ सकती हैं। अगर आप नियंत्रण नहीं खोएंगे तो कोई समस्या नहीं। शुक्र वैसे बढ़िया है, ज़िंदगी अच्छी ही रहती है। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर सब्सक्राइब कर दे। व्यक्तिगत रूप से मैं शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।